हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम पढ़ेंगे संवित सीरीज हिंदी विद्या भाग थर्ड क्लास थर्ड लेसन है आपके ट्वेल्व लेसन का नाम है टिल्लू की सूझबूझ। इस लेसन में हमने पढ़ा था कि टिल्लू नहाने जाता है, गीज़र ऑन करता है और उसका गीज़र ख़राब हो जाता है और फिर वह ठिठुर कर बाहर आता है और मम्मी से कहता है कि मम्मी गीज़र ख़राब हो गया, पानी नहीं आ रहा है। तो फिर उसकी मम्मी आती है अंदर और बार बार गीज़र को चालू बंद करती है, फिर भी कोई नतीजा नहीं निकलता है और वो भी मान लेती है गीज़र ख़राब हो चुका है। फिर वह बड़बड़ाती हुई टिल्लू को कहती है कि जा तू रजिस्टर में गीज़र ख़राब होने की शिकायत लिखा, फिर बाद में आकर नहा लेना। कपड़े पहनकर जब टिल्लू जाता है तो उसकी माँ उसको टोक देती है और कहती है कि तू रहने दे, मैं चली जाती हूँ। और टिल्लू फिर मुँह लटका कर रह जाता है और समझता है कि मुझे माँ कितना नकारा समझती है। मैं कोई छोटा तो हूँ नहीं, बारह साल का हो गया हूँ, अपनी क्लास में प्रथम आता हूँ, ऐसा वह सोचने लगता है। कुछ देर बाद मम्मी शर्मा जी को साथ लेकर आती हैं। शर्मा जी जो है वो सोसाइटी के बिजली मिस्त्री थे। वह आते ही बाथरूम में जाते हैं और जांच पड़ताल करने के बाद कहते हैं कि इसकी मोटर जल गई है। यह सुनकर मम्मी जो थी वो हक्की बक्की रह गई और कहने लगी कि कितना खर्चा आएगा। तो मिस्त्री ने कहा कोई एक सौ पंद्रह रुपये। और फिर वह मम्मी से कहता है कि आप कहो तो मैं इसको खोल कर ले जाता हूँ और कल सही करवा कर ले आता हूँ। आपके सामने वाले जोशी जी का भी ख़राब हो गया है और नीचे टंडन जी का भी ख़राब हो गया है। मम्मी जो थी वो अजीब उलझन में पड़ गई और बुदबुदाते हुए बोली, ठीक है, हमारा भी कल ले जाना। और इसके बाद शर्मा जी जो थे वहाँ से चले गए। फिर टिल्लू पढ़ने बैठता है पर उसका मन पढ़ाई में नहीं लगता है और वह उसकी मम्मी के उदास चेहरे को ही बार बार देखता है, क्योंकि उसकी मम्मी उदास थी। पिछले डेढ़ महीने से उसके पापा की फैक्ट्री में हड़ताल चल रही थी और मम्मी का हाथ तंग था और बैठे बिठाए गीज़र भी ख़राब हो गया, ऐसा वो सोचने लगा। और फिर सोचता है कि कल तो ठीक ठाक चल रहा था और अचानक से इसको क्या हो गया। फिर वो सोचता है कि कभी कभी ऐसा हो जाता है। अचानक से फिर उसके दिमाग में एक विचार आया और वह किताब बंद करके उछल के मम्मी के पास गया और वो जाकर बोलता है कि मम्मी, मैं रश्मि आंटी के घर जा रहा हूँ। अब आगे हम लेसन पढ़ेंगे। यहाँ तक हमने कल पढ़ लिया था। उसे याद आया रश्मि आंटी के छोटे भैया बिजली के इंजीनियर हैं। उसे याद आया कि रश्मि आंटी जो है उनके छोटे भैया बिजली के इंजीनियर है, इसलिए वो रश्मि आंटी के घर गया था। उनके घर में जब भी बिजली की कोई चीज़ बिगड़ जाती है तो छोटे भैया ही उसे ठीक कर देते हैं। संयोग से वह जैसे ही रश्मि आंटी के घर पहुंचा, वैसे ही छोटे भैया फैक्ट्री से लौटे। उसने उनको सारा माजरा बताया तो वह फ़ौरन उसके साथ ही चल दिए।
रश्मि के घर पर अगर कोई भी बिजली का उपकरण बिगड़ जाता तो उनके छोटे भैया ही ठीक कर देते थे। और जब टिल्लू रश्मि आंटी के घर पहुँचा तो उस समय उनके छोटे भैया फैक्ट्री से वहाँ आए हुए थे और उसने उनको सारी बात बताई और वह उनके साथ उसके घर पर चल दिए। छोटे भैया ने गीज़र को बड़े ध्यान से देखा और पूछा, बिजली मिस्त्री क्या कह रहा था? छोटे भैया ने गीज़र को देखा और उनसे पूछा कि जो बिजली मिस्त्री आया था उसने इसके लिए क्या कहा? तो टिल्लू की मम्मी ने कहा कि कह रहा था कि मोटर जल गई है। मम्मी ने जवाब दिया। टिल्लू की मम्मी ने जवाब दिया कि वह तो कह रहा था कि इसकी मोटर जल गई है। मोटर? भैया चौंके और फिर एकाएक ठहाका मारकर हंस पड़े। पहले तो भैया ने कहा कि मोटर, फिर वो चौंक गए और हंसने लगे, ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। मोटर कहाँ होती है गीज़र में? और कहा कि मोटर गीज़र में कहाँ होती है और इसमें तो कुछ भी नहीं हुआ है। और कहने लगे कि मोटर तो गीज़र में होती नहीं है और इस गीज़र में कुछ भी नहीं हुआ है, लगता है किसी ने नीचे से तार खींच दिया है, अभी ठीक हुआ जाता है, ऐसा उन्होंने कहा। क्या? मम्मी और टिल्लू के मुँह से अचरज से खुले ही रह गए। मम्मी और टिल्लू का जो मुँह था आश्चर्य से खुला रह गया। तभी भैया बोले, अरे ये आजकल के बिजली मिस्त्री होते ही बड़े तिगड़मी हैं। और फिर भैया ने कहा कि आजकल जो बिजली मिस्त्री होते हैं वह चालबाज होते हैं, लोगों को तो बिजली में उपकरणों की कोई जानकारी होती नहीं है, जो ये बता देते हैं लोग उसे ही सच मान लेते हैं। फिर कहते हैं कि लोगों को बिजली के उपकरणों की कोई जानकारी होती नहीं है और जो वो मिस्त्री लोग बोलते उसे ही वह सच मान लेते हैं। हाँ, अचरज से टिल्लू की आँखें फट पड़ी और आश्चर्य से टिल्लू की आँखें फट पड़ी। पर भैया वह तो हमारे पड़ोसी अंकल और नीचे वाले टंडन अंकल का गीज़र भी ठीक करने के लिए खोलकर ले जाने वाले हैं। फिर टिल्लू ने कहा कि वह तो हमारे पड़ोसी अंकल और नीचे वाले टंडन अंकल का गीज़र भी ठीक करने के लिए खोलकर ले जाने वाले हैं। तो भैया ने कहा, चलो अभी पोल खुल जाती है, मिस्त्री की पोल अभी हम खोल देते हैं। भैया ने गीज़र चालू करके बहती धार को छूकर पानी की गर्माहट का मुआयना किया। सभी ने देखा गीज़र एकदम ठीक चल रहा था। सभी लोगों ने देखा पानी को छूकर कि गर्म आ रहा है कि नहीं, तो गीज़र एकदम से ठीक ठाक चल रहा था। अब टिल्लू ताली बजाते हुए खुशी से उछल पड़ा और फिर टिल्लू जो था वो ताली बजाकर उछल पड़ा। भैया ने स्विच ऑफ किया और बोले, चलो उन लोगों के गीज़र की भी गड़बड़ देख लेते हैं, ऐसा भैया ने कहा। तब मम्मी और टिल्लू की हैरानी का ठिकाना न रहा जब उन्होंने पाया कि शर्मा जी और टंडन जी के यहाँ भी गीज़र के तार अलग अलग रखे थे जो नज़र नहीं आ रहे थे। टिल्लू और टिल्लू के मम्मी दोनों आश्चर्यचकित थे कि ये जो बिजली का कर्मचारी है या बिजली मिस्त्री है, वह कितना झूठ बोल रहा है कि इसमें कुछ भी नहीं हुआ है, तार निकाल के उसने रखे हुए हैं अलग अलग और फिर कह रहा है कि बिगड़ गया है और इसमें मोटर बदलवानी पड़ेगी कहीं कहीं बहाने कर रहा है। छोटे भैया ने उन दोनों के गीज़र भी चुटकियों में ठीक कर दिए और छोटे भैया ने टंडन जी और शर्मा जी का भी गीज़र सही कर दिया। सभी लोग भैया को धन्यवाद देने लगे, पर भैया ने फ़ौरन टिल्लू को आगे करके कहा, इसका धन्यवाद करिए, यह सब इसकी ही सूझबूझ का नतीजा है। जब सब लोगों ने छोटे भैया का धन्यवाद किया तो छोटे भैया ने टिल्लू को आगे करके कहा कि सब इसे धन्यवाद कहिए, क्योंकि इसकी चतुराई से यह सब काम हो पाया है। उसके बाद सबने मिलकर शर्मा जी की शिकायत की तो सोसाइटी ने फ़ौरन उसको नौकरी से ही निकाल दिया। फिर सब लोगों ने मिलकर शर्मा जी की शिकायत की सोसाइटी में तो फ़ौरन उसको नौकरी से निकाल दिया गया। टिल्लू बहुत खुश हुआ और की शाबाशी की बातों को तो छोड़ो, वह तो इस बात से इतरा रहा था कि मम्मी ने आखिर उसकी सूझबूझ का लोहा मान लिया। ये सब लोग उसको शाबाशी दे रहे थे, उसको तो उसने छोड़ ही दिया, पर वह इतराने लगा या इठलाने लगा कि मम्मी ने भी उसकी चतुराई को मान ही लिया। अब आगे इसके क्वेश्चन आंसर आपको पीडीएफ कर दिए जाएँगे। इस लेसन से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा सूझबूझ से कार्य को करना चाहिए।